नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। और Aaj Ki Is Video में हम बात करेंगे कि अगर आपके पास भी है कोई फ़ोटो और आप उसको Pdf बनाकर Whatsapp पर किसी को भेजना चाहते हो, यानी कि आपसे बोला गया है कि आप मुझे Pdf बनाकर भेज दीजिए, आपके शायद डॉक्यूमेंट का होगा, आधार कार्ड, स्कूल के होमवर्क या किसी भी चीज़ का Pdf हो सकता है वो। तो मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी चीज़ का यानी किसी भी फ़ोटो का एक Pdf बनाकर Whatsapp पर कैसे भेजें। आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको चाहिए एक एप्लीकेशन। बिना एप्लीकेशन के ये काम नहीं किया जा सकता है। तो अपने फ़ोन में नेट चालू करिए और जाइए आप प्ले स्टोर में, जहाँ से आप गेम या एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं। यहाँ पे आपको मिलेगा ऊपर एक डब्बा, इस पर टच करिए। यहाँ पे आप सर्च करें Pdf मेकर। ध्यान से देख लीजिए इसको, सबसे अच्छा एप्लीकेशन मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपको मिलेगा तीसरे या चौथे नंबर पे Pdf मेकर। आप इसको ही इंस्टॉल करिए, सबसे बढ़िया एप्लीकेशन लगता है मेरे को ये, मैं इसको ही पर्सनली यूज़ करता हूँ। तो इसको इंस्टॉल करिए, छोटा सा एप्लीकेशन है, फिर इसे ओपन करिए। पहली बार आप इसे ओपन करोगे तो आपसे अलाउ करने को कह सकता है। यहाँ पे आपको मिलेगा फ़ोटो टू Pdf, इस पर टच करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा सिलेक्ट इमेजेस, इस पर टच करिए। इसके बाद आपके फ़ोन की गैलरी यानी कि फ़ोटोज़ ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको लेनी है वो फ़ोटोज़ जिसका आप Pdf बनाना चाहते हैं। और ध्यान रखिएगा, पहले वो फ़ोटो लीजिए जिसको आप पहले नंबर पर रखना चाहते हैं, फिर दूसरे नंबर का फ़ोटो, फिर तीसरे नंबर का, फिर चौथे नंबर का, ऐसे लाइन से लीजिएगा। तो यहाँ पे हमारे ऑफिस वाले ग्रुप में हमसे बोला है कि होमवर्क करके हमें Pdf भेजिए। तो यहाँ पे हम उसे Pdf बनाकर भेजेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास चार पेज हैं, पहले हम ये पेज लेंगे, फिर ये, फिर ये, फिर ये, सब पे नंबर आ रहे हैं। अप्लाई पे टच करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा एडिट फ़ोटोज़, इस पे टच करिए। फ़ोटो तिरछा अगर आपका आता है तो यहाँ से रोटेट करें, थोड़ा सा क्रॉप करें अगर करना चाहते हैं तो, अगर एक्स्ट्रा चीज़ें आ रही हैं, और सेव करें। और ध्यान रखिएगा, अगर आप फ़ोटो में थोड़ी बहुत एडिटिंग करते हैं, क्रॉप करते हैं या रोटेट करते हैं, तो आपको उसे सेव करना होगा, वरना वो फ़ोटो वापसी पहले जैसी हो जाएगी। फिर अगला फ़ोटो भी ले लीजिए, ऐसे ही सही कर लीजिए उसको, सेव ऑप्शन पे टच करिए। फिर अगला फ़ोटो लीजिए। जितने फ़ोटोज़ हैं आपके उसे चेक करना पड़ेगा, वरना आपका Pdf बेकार बन जाएगा और अच्छा नहीं लगेगा। तो हम इसे कर लेते हैं।
तो हमने चारों फ़ोटोज़ को कर लिया है और सेव ऑप्शन पे टच करते हैं। लास्ट में आप फिर से चेक कर लीजिएगा एक बार स्लाइड करके कि सारे फ़ोटो सही आए हैं कि नहीं। फिर राइट ऑप्शन पे टच करिए, थोड़ा सा वेट करिए, ये पेज आपके पास आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा ऊपर की तरफ मेक पीडीएफ, इस पे टच करिए। पीडीएफ का नाम एंटर करिए जिस पर्पज़ से आप पीडीएफ बना रहे हैं। तो यहाँ पे मेरा होमवर्क है तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे होमवर्क, तो करता हूँ मैं होम वर्क, डेट डाल देता हूँ आज की जीरो छः ग्यारह दो जीरो दो एक, ओके कर देता हूँ। थोड़ा सा वेट करते हैं, यहाँ पे पीडीएफ बन रहा है। अगर आपके पास ऐड आती है तो ऐड को कट कर दीजिए। अब यहाँ पे पीडीएफ को पहले ओपन करें। ओपन करके यहाँ पे आपको मिलेंगे ऊपर की तरफ तीन डॉट, तो चेक करना चाहते हैं तो चेक कर लीजिए। आप देख सकते हैं पीडीएफ हमारा आ रहा है, ये चारों पेज हमारे आ गए हैं यहाँ पे। तो ऊपर तीन डॉट पे टच करें, डाउनलोड पे टच करें, ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। इंटरनल स्टोरेज में बैक करें और इसको यहीं से शेयर करें। शेयर पीडीएफ पे टच करें, व्हाट्सएप मिलेगा, वरना स्लाइड करके चेक करें, व्हाट्सएप पे टच करें। यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट सिलेक्ट करें जिसको आप पीडीएफ भेजना चाहते हैं। मैं ऑफिस ग्रुप में भेजूंगा और सेंड कर दूंगा। तो ये हो चुका है, आप देख सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।